हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे रोज़ के नाश्ते के लिए बहुत ही टेस्टी paratha. आलू और गोभी से अलग हटके हम ये Mix veg paratha बनाएंगे और स्पेशल मसाले के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये Mix veg paratha बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है वन फोर्थ कप पत्ता गोभी, वन फोर्थ कप हम यहाँ पर हरी मटर लेंगे और इसे हमने एकदम बारीक कट कर लिया है। और इसी के साथ हम यहाँ पर वन फोर्थ कप बारीक कटी हुई फूल गोभी लेंगे। और फूल गोभी जब भी लें इसे गर्म पानी में नमक के साथ ज़रूर डालकर रखें दस मिनट के लिए, जिससे कि इसमें जो भी जम्स होंगे वो हट जाएंगे। वन फोर्थ कप हम यहाँ पर कैरेट लेंगे और इसे भी हमने एकदम बारीक कट किया है। और अब लेंगे हम यहाँ पर ये शिमला मिर्च। वन फोर्थ कप हम एकदम बारीक कटी हुई शिमला मिर्च लेंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है पराठे में, आप इसे स्किप मत कीजिएगा। और भी वेजिटेबल्स आप ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। अब हमने यहाँ पर लिया है एक मीडियम साइज़ का अनियन जिसे हमने एकदम बारीक कट किया है। तो ये थी हमारी बहुत सारी वेजिटेबल्स जिससे हम paratha बनाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसी के साथ हम यहाँ पर दो बड़ी हरी मिर्च ऐड करेंगे एकदम बारीक कटी हुई। और मैं यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो हरी मिर्च मैंने ज़्यादा ऐड की है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन एंड हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर और ये है वन टेबल स्पून कसूरी मेथी। वन टेबल स्पून हम यहाँ पर ग्रेटेड जिंजर डालेंगे। वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर लिया है, वो भी ऐड कर देंगे। और वन टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर। और इन स्पेशल मसालों के साथ हम ये टेस्टी paratha बनाएंगे। अगर आप इन्हें कम ज़्यादा करना चाहें तो कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में हम ऐड करेंगे स्वादानुसार नमक। तो ये Mix veg paratha बनाने के लिए आप सब्जियों को एकदम बारीक कट करें, इन्हें कद्दूकस ना करें, नहीं तो इनमें से पानी निकलेगा। और अभी हमने इन सब्जियों का पानी नहीं निकाला है, इन्हें एकदम बारीक कट किया है। तो हम इनमें ऐड करेंगे टू टेबलस्पून गेहूं का आटा। और गेहूं का आटा डालने से ये सब्जियों का पानी सोख लेगा और पराठे फटेंगे भी नहीं। तो इस तरीके से हम बिना पानी निकाले इन सब्जियों का paratha बनाएंगे जो बहुत टेस्टी बनता है। तो अब हम इसमें ये आटा भी ऐड कर देंगे और इसे एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं। और गेहूं का आटा ऐड करने के बाद आप इस स्टफिंग को एक बार टेस्ट कर सकते हैं। जो भी कोई मसाला आपको कम लगे आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये थी हमारी टेस्टी सी स्टफिंग। तो अब हम पराठे बनाने शुरू करते हैं। और पराठे बनाने के लिए हमने डो ले लिया है। तो जिस तरीके से हम पराठे का सॉफ्ट डो लगाते हैं वही मैंने यहाँ पर लगा कर रखा है। अब हम पराठे को बेलेंगे। तो ये Mix veg स्टफिंग का paratha है, इसे हम थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे। हम यहाँ पर इस बोल की चपाती बेल लेते हैं और अब हम इसके ऊपर थोड़ा आटा डस्ट करेंगे।
और आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एकदम पतली चपाती बेली है और इसके ऊपर हम थोड़ा सा आटा डस्ट कर देते हैं। और अब हम इसके ऊपर थ्री टेबल स्पून जितना स्टफिंग ऐड करेंगे। जितना आपको स्टफिंग ऐड करनी है आप इस पराठे में ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसे सील कर देते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से हम पराठे को सील करेंगे और फिंगर से सील करने के बाद इसे हम फोक से डिज़ाइन कर देंगे। तो इस तरीके से आप फोक से भी सील कर सकते हैं। तो और दूसरा जो तरीका है, मैंने नॉर्मल तरीके से स्टफिंग की है, जिस तरीके से हम पराठे में स्टफिंग करते हैं। मैंने डो में से एक बॉल ली है, इसे हम आटे में डस्ट करेंगे और इस तरीके से हम इसे प्रेस करते जाएंगे आउटसाइड से। बीच में से हमने इसे थोड़ा सा मोटा रखा है, जिससे जब हम इसे बेलेंगे तो स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी। तो ये देखिए, मैंने इसे कटोरी की शेप दे दी है। जो आउटिंग की जो लेयर है वो एकदम पतली है। और अब हम इसमें स्टफिंग ऐड करेंगे। स्टफिंग ऐड करने के बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा आटा ज़रूर डस्ट करेंगे और अब हम इसे सील कर देते हैं। तो ये देखिए, हमने पराठे को सील कर दिया है। और अब हम इस पराठे को हाथों से ही इस तरीके से बड़ा करेंगे। बहुत ही इजी वे है स्टफिंग paratha बनाने का। और ये paratha हम ढाबा स्टाइल बेल करके तैयार करेंगे। तो इस तरीके से हाथों से फैलाकर हम इस पराठे को बड़ा कर लेते हैं, जितना आप इसे फैला सकते हैं। और अब हम इसे बेलन से बड़ा कर लेते हैं। और आप देख सकते हैं वेजिटेबल्स बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है और paratha एकदम सही से बना है। तो अब हम इन पराठों को तवे पर सेकेंगे। अब हम इन पराठों को सेक लेते हैं। तो चलिए, गैस की तरफ गर्म हो चुका है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल या घी लगा देते हैं, जिससे paratha नीचे चिपकेगा नहीं। अब हमने फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखा है और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इस पराठे को रख देंगे और 30 से 40 सेकंड के लिए हम इसे नीचे से कुक करेंगे। और नीचे से कुक होने के बाद अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। तो अभी हम इसके ऊपर घी या ऑयल नहीं लगाना है। तो ये देखिए, अभी नीचे से हल्का कुक हो गया है। तो अब हम इसके ऊपर घी या ऑयल लगा देते हैं और इसे फ्लिप कर देंगे। तो आज हम ढाबा स्टाइल paratha सेकेंगे और आप देख सकते हैं paratha थोड़ा-थोड़ा फूलना स्टार्ट हो गया है। तो आप भी इस तरीके से paratha ज़रूर बना करके देखिएगा, बहुत अच्छा paratha बनता है। पराठे को हमने नीचे से अच्छे से कुक कर लिया है। अब हम इसे फ्लिप कर देते हैं और हमने इसके ऊपर की साइड बिल्कुल भी ऑयल या घी नहीं लगाया है।
और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इस पराठे में और ये अच्छे से फूल भी गया है। तो इस तरीके से अलटते पलटते हम इस पराठे को सेक लेंगे। बहुत ही कम ऑयल में हमने इस पराठे को भी सेक लिया है। तो रोज़ के नाश्ते से बोर हो गए हैं तो इस नाश्ते को ज़रूर बना करके देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। और और अब हमने जो दूसरा paratha तैयार किया था ना, उसे भी सेक लेते हैं। तो सेम तरीका है दूसरा paratha सेकने का भी। थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, पराठे को हम रख देते हैं और अलटते पलटते हम पराठे को सेक लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है ये paratha, एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। रेसिपी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.